Hi hello guys welcome back to my channel Tanvi creative channel में आप सभी का मोस्ट वेलकम है। तो आज फिर एक न्यू वीडियो शेयर करने वाली हूँ, वो भी है टिप्स एंड ट्रिक्स के। तो गाइस पूरा वीडियो देखिएगा, स्किप करके देखोगे ना तो कोई सा भी टिप्स आप मिस कर सकते हो और क्या पता आपका लिए बहुत ज़्यादा काम का भी हो। तो देखिए मेरा वीडियो।
तो चलो स्टार्ट करते हैं tip number one. Tip number one है वह है मखानों से लेके। मखाने हम सभी खाते हैं, हमारे शरीर के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं, हड्डियों के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं। तो गैस ये तो आज आपके साथ मैं शेयर नहीं करने वाली कि ये फ़ायदा कितने करते हैं, लेकिन ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। तो इन्हों को रखना कैसे है ये आज आपके साथ मैं शेयर करूंगी। गाइस इन्हों को आप एक एयर टाइट कंटेनर डिब्बे में रखिए, क्योंकि ये मॉइस्चर बहुत जल्दी ही खींच लेते हैं और मॉइस्चर से आप सभी को पता है कि कीड़ा लगने का डर होता है। तो आप ज़्यादा क्वांटिटी में ले आए तो इस तरह से रखिए। आप इसमें रखिए राइस यानी चावल रख दीजिए, कुछ दाने चावल के डाल दीजिए, जो भी मॉइस्चर आएगा ना उसको ये चावल खींच लेंगे और आपकी है ना मखाने बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे। आप ये प्रोसेस जैसे आपकी दालों में भी कर सकते हो, दालों में भी इस तरह से रख सकते हो, चावल के दाने रखिए, आपकी दालें बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। तो इस तरह से आप इसको पैक करके रख दीजिए, बिल्कुल भी आपके मखाने ख़राब नहीं होंगे। तो अभी इस पॉलीथीन में और भी मखाने मेरे बच गए हैं, डिब्बे में आ गए हैं और इसमें भी बच गए हैं। तो मैं क्या करने वाली इस पॉलीथीन में इन मखाने को रखने वाली हूँ, क्योंकि ऐसे खुला इसको छोड़ देंगे तो हमारे मखाने हो जाएंगे ख़राब और इनमें मॉइस्चर भी जाने का डर रहेगा। तो आपको क्या करना है, इस तरह से न्यूज़पेपर लेना है और न्यूज़पेपर इस तरह से रेप करके और फिर बाद में इस तरह से चिमटा गर्म करके इस तरह से आपको गर्म करके इसको रेप कर देना है। तो ये गाइस जैसे मार्केट में हम जैसे लेके आते हैं ना बिल्कुल पैक वाला, इस तरह से पैक हो जाएगा। लेकिन मेरा चिमटा कुछ ज़्यादा ही गर्म हो गया था, आपको इतना गर्म भी नहीं करना है। तो देखिए गाइस बिल्कुल पैक हो चुका है। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये टिप भी पसंद आई होगी। अब है नेक्स्ट टिप है वह है काजू से लेके। जैसे हम काजू सभी खाते हैं, लेकिन कई बार हम इस तरह के छिलके वाले काजू ले आते हैं और छिलके वाले काजू है ना, इनको छिलके सहित नहीं खाना, ये हमारे शरीर के लिए बहुत ही नुकसान कर सकते हैं। तो इनका छिलका निकाल के आपको खाना है। यदि आप इस तरह से छिलके वाले काजू ले आए तो ये मार्केट में तो क्या होता है कि जिससे बड़ी बड़ी मशीनें होती हैं उससे ये छिलके निकाल लेते हैं, लेकिन हम घर पे ले आते हैं तो आपको क्या करना है, इस तरह से रोस्ट करना है, ड्राई रोस्ट कर लेना है। और फिर बाद में आपको इसको क्या करना है कि आपके मखान ये जैसे काजू के छिलके है ना आराम से निकल जाए, तो इसके लिए मैं हल्का से इसके ऊपर पानी छिड़का दूंगी, क्योंकि तेज़ आपको अच्छे से रोस्ट करके ऊपर से पानी छिड़का दीजिएगा। तो इससे क्या होगा, इसके छिलके है ना ऑटोमेटिक ही क्रैक्स हो जाएंगे, क्रैक्स होके ऑटोमेटिक निकलने लगेंगे। जब हम हाथों से मसलेंगे तो हमारे मखाने के छिलके है ना बहुत ही आसानी से निकल जाएंगे। तो देखिएगा इसे हमने रोस्ट कर लिया है और अब मैं हाथों के बीच में लेके, हथलेटी के बीच में लेकर इस तरह से मसलूंगी ना तो इसके जो छिलके हैं बहुत ही आसानी से निकल जाएंगे। ऐसे हम निकालने बैठेंगे तो बहुत ही मुश्किल हो जाती है, बहुत ही अच्छे से चिपके हुए रहते हैं और इसके छिलके निकलने में नहीं आते हैं आसानी में। तो देखिए गाइस इस तरह से आपको गर्म करके अच्छे से रोस्ट करके थोड़ा सा पानी का छिड़काव दे देना है। पानी का छिड़काव देने के बाद में फिर बाद में क्रैक्स हो जाते हैं इसके छिलके और ऑटोमेटिक से निकल जाते हैं। तो इस तरीके से आप काजू के छिलके निकालना चाह रहे हो तो इस तरीके से निकालेगा, आपके काजू के छिलके बहुत ही आसानी से निकाल लोगे, ज़्यादा मेहनत करने की आपको जरूरत नहीं पड़ेगी। अब क्या करना है, इस तरह से आपको वो छन्नी लेनी है जो हम पूड़ी निकालते हैं ना, वो वाली छन्नी लेनी है और इसमें आपको काजू डाल देना है। तो इससे क्या होगा, इसका कचरा ऑटोमेटिक अलग हो जाएगा, काजू अलग हो जाएंगे, जो इसका छिलका है ना वो वाला कचरा है वो बिल्कुल अलग हो जाएगा। तो इस तरह से अलग करके आप निकाल लीजिएगा। काजू के छिलके है ना, आप सभी को पता है कि हमारे शरीर के लिए बिल्कुल भी अच्छे नहीं होते, नहीं पता हो तो आज के बाद में मत खाइएगा, हमारे शरीर में और ज़्यादा कोई बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। जहर के समान इसके छिलके होते हैं, तो इनको बिल्कुल भी नहीं खाना है और छिलकों को इस तरह से निकाल देना है। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये टिप ज़रूर पसंद आई होगी, ये तरीका ज़रूर पसंद आएगा किस तरह से आप छिलके निकालें तो इस तरीके से बड़ी आसानी से छिलके निकल जाते हैं। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये टिप ज़रूर पसंद आई होगी। अब है नेक्स्ट टिप है, वह है जैसे गेट से लेके हमारे इस तरह से गेट लगे हुए होते हैं, उन पे कब्जे इस तरह से लगे हुए होते हैं और इसको हम इस तरह से बंद करते हैं तो कई बार क्या होता है कि आवाज़ करते हैं, बहुत ज़्यादा आवाज़ करते हैं और आवाज़ करते हैं ना गेट वो ठीक नहीं होते, वो एक नेगेटिविटी का साइंस बताते हैं कि नेगेटिविटी अच्छे मतलब घर के लिए वो अच्छे नहीं होते और गेट भी आवाज़ करते हैं ना वो भी ठीक नहीं होते, डोर हमारे आवाज़ करे वो ठीक नहीं होते हैं। तो उसके लिए मैं बहुत ही अच्छी सी ट्रिक बताने वाली हूँ। आज के बाद में आपके डोर है ना इस तरह से आवाज़ नहीं करने वाले, क्योंकि इन्हों आप ऑयल भी दे सकते हो, ऑयल देना चाहो तो ऑयल दे दे दोगे ना उसके बाद में भी ठीक हो जाएंगे। लेकिन आपको मैं बहुत ही अच्छा सा आइडिया बताऊंगी। ऑयल है ना बह के आ जाता है और फिर गेटों पे अच्छा नहीं लगता है, तो इसलिए आपको क्या करना है, इस तरह से आप जो नहाते हो ना वो साबुन ले लीजिए और इस पर रफ करिए। इस तरह से रफ करोगे ना तो इस ये गेट ये कब्जे है ना बिल्कुल अच्छे से काम करने लगेंगे और अच्छे से अब वो जो आवाज़ करते हैं ना वो आवाज़ नहीं करेंगे। वो आवाज़ है ना जो बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती हमें और हमारे घर के लिए भी अच्छी नहीं होती है। तो इस तरह से आप क्या करें, इस तरह से साबुन को आप इस तरह से रफ कर दीजिए, कब्जे है ना वहाँ पे रफ कर दीजिए, तो आपके आज के बाद में है ना गेट बिल्कुल भी आवाज़ नहीं करेंगे, आपके डोर बहुत ही स्मूथली चलेंगे और बिल्कुल भी इस तरह से आवाज़ नहीं करेंगे। तो आप भी अपने गेटों पे इस तरह से करके देखिएगा और आपको ये टिप पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करने में कंजूसी मत करिएगा। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये टिप ज़रूर पसंद आई होगी। तो ये देखिए गाइस, ये हमारा गेट है ना बिल्कुल ठीक हो गया है और अब मैं अब इसको ना इस तरह से खोल रही हूँ, बंद कर रही हूँ, तो इस तरह की बिल्कुल भी आवाज़ नहीं कर रहा है। तो आप एक बार करके देखिएगा और फिर मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपके गेट है जो आवाज़ कर रहे थे वो अब ठीक हो गए कि नहीं हो गए। तो इस तरह से आप ज़रूर करके देखिएगा।
अब है नेक्स्ट टिप है वो है गैस सिलेंडर से लेके, जैसे हमारे गैस है ना, जैसे हम गैस लेके आते हैं, गैस लगाए रहते हैं, कई बार हमें ये होता है कि हमारी गैस कहीं ख़त्म नहीं हो जाए, हमें इस बात का डर लगा रहता है। तो आपको किस तरह से पहचानना है कि हमारी गैस ख़त्म होने वाली है कि नहीं होने वाली है, तो आपको क्या करना है, गीला कपड़ा ले लेना है, ज़्यादा गीला भी नहीं लेना है, और उसके ऊपर फेर देना है पूरे सिलेंडर के ऊपर। और फिर बाद में आपको क्या करना है, ये सिलेंडर सूखने देना है, सूखने देना है, ज़्यादा नहीं करना, तुरंत आपको रिजल्ट मिल जाएगा। और जहाँ तक गैस सिलेंडर है ना जो सूख जाएगा और जहाँ तक गीला रहेगा, तो इसका मतलब समझिए कि आपका गैस सिलेंडर कहाँ तक भरा हुआ, कितना ये खाली हो चुका है और कितना भरा हुआ है, ये पता चल जाएगा। जहाँ सूख गया है ना उसका वहाँ तक आप समझिए कि यहाँ तक हमारा गैस सिलेंडर
मतलब ख़त्म हो चुका है और जहाँ तक भरा हुआ है तो वहाँ ये गीला गीला आपको दिखाई देगा। जहाँ हमने कपड़ा फेरा है ना तो उसका गीलापन पानी जैसा वो हल्का हल्का नमी जैसी दिखाई देगी। तो इसका मतलब समझिए कि यहाँ तक हमारा सिलेंडर भरा हुआ और जो बिल्कुल सूख जाएगा, जि, जितने हिस्से में सूख जाएगा ना तो उसका मतलब समझिए कि आपका सिलेंडर इतना ख़त्म हो चुका है। तो इस तरह से आप अपने घर में सिलेंडर ला, सिलेंडर सभी रखते हैं, ज़ाहिर सी बात है, लेकिन वो हमें कंफ्यूज होता है कि हमारा गैस सिलेंडर कब ख़त्म हो जाए, क्योंकि कई के पास क्या होता है कि गैस एक ही होता है, गैस सिलेंडर एक ही होता है। तो इस तरह से आप पता कर सकते हो। उम्मीद करती हूँ आपको ट्रिक भी पसंद आई होगी। अब है नेक्स्ट ट्रिक है वो टमाटो केचप के इस तरह से छोटे छोटे पाउच आते हैं ना, मिनी पाउच, जिसे हमारे कई चीज़ों के साथ आ जाते हैं, समोसे लाते हैं, कुछ भी लाते हैं तो उनके साथ ही आते हैं। तो ये क्या है कि हमारे फ्रिज में पड़े रहते हैं, पड़े पड़े भी एक्सपायर हो जाते हैं क्योंकि हम इनको यूज़ बहुत कम लेते हैं। तो इसका आपको क्या करना है, जिसे हमारे मांसपेशियों में दर्द होने लग जाता है, चोट भी लग जाती है कई बार, और हमारी हड्डियों में दर्द होने लगता है, जोंटों में दर्द होने लगता है, तो इस तरह से आप क्या करिए, ये पाउचों को ना फ्रिज में रख दीजिए, थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रख दीजिए, ठंडे हो जाएंगे। ठंडे ठंडे को फिर आप इनसे सिकाई करिए, इससे सिकाई करेंगे तो आपकी बहुत ही जल्दी राहत मिलेगी। आपके जो जोड़ों में हो दर्द हो रहा हो या आपकी लगी चोट में दर्द हो रहा हो तो इससे सिकाई करिएगा, आपकी बहुत ही जल्दी आराम मिलने वाला है। इस तरह के पाउच ऐसे भी हम जैसे एक्सपायर हो जाए ना, जब भी आप मत फेंकिएगा, एक्सपायर होने के बाद में आप सभी को पता है इसको खाना थोड़ी है, हमें हमें यूज लेना इस तरह से सिकाई करने में। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये टिप ज़रूर पसंद आई होगी। आज के बाद में है ना, आप इस तरह के पाउचों को, सॉस के पाउचों को बिल्कुल भी नहीं फेंकने वाले और इस तरह से यूज लीजिएगा। ये बहुत ही ज़्यादा काम के होते हैं हमारे लिए, हम ऐसे ही वेस्ट समझ के इनको फेंक देते हैं ना, आज के बाद में आप नहीं फेंकोगे। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये टिप पसंद आई होगी। अब है नेक्स्ट टिप है वो इस तरह से ऐनक से लेके, ऐनक हमारे मेम हमारे घर में कोई ना कोई एक मेंबर ऐसा होता है जिसकी ऐनक इस तरह से लगी होती है, लेकिन उनमें इनों में क्या प्रॉब्लम आती है कि कई बार क्या होता है कि अच्छे से ऐनक साफ़ नहीं होते, जब भी फिर वो धुंधला धुंधला दिखता है तो इरिटेशन सी होने लगती है, कई बार स्क्रेच से भी आ जाते हैं, उसकी वजह से भी इरिटेशन होने लगती है। तो छोटे मोटे स्क्रेच आ रखे हैं या थोड़ा बहुत गंदा है, मतलब धुंधला धुंधला उससे दिखाई दे रहा है, अच्छे से साफ़ नहीं हो रखा है, तो आप क्या करिए इस तरह से फ्रीजर में रख दीजिए पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट के लिए रखिएगा, उससे ज़्यादा समय के लिए मत रखिएगा। पाँच मिनट के लिए रखें और इसमें रख लीजिएगा और पाँच मिनट के बाद में इसको निकाल लीजिएगा। तो देखिए गाइस, मैं फ्रिज में इसको रख दे रही हूँ पाँच मिनट के लिए और पाँच मिनट के बाद में मैं इसको निकाल लूँगी। तो इस तरह से पाँच मिनट के लिए आप इसको रखो रखोगे ना तो इससे क्या होगा कि इसके अंदर थोड़ी बहुत नमी आ जाएगी और फिर बाद में हम इसको कपड़े से साफ़ करेंगे ना, चाहे कॉटन के कपड़े से साफ़ करिए चाहे कॉटन से साफ़ करिए, बहुत ही अच्छे से ये साफ़ हो जाता है। तो देखिए गाइस, मैं इसको रख दे रही हूँ पाँच मिनट के लिए और पाँच मिनट के बाद में इसको निकालूंगी। मैं मैं इसको निकाल के ले आई हूँ बाहर। और अब क्या करना है, इसको आपको कोई भी सूती कपड़ा है, मैं सूती कपड़े से इसको साफ़ कर रही हूँ, जो इसकी ऐनक के साथ आया ना उसी कपड़े से मैं साफ़ कर रही हूँ। और आपके पास यदि कॉटन है तो कॉटन से साफ़ कर लीजिएगा, उससे क्या होगा बहुत ही अच्छे से साफ़ हो जाएगा। इसमें जो गंदगी जमा होगी ना, जो ऐसे साफ़ नहीं हो रही है, वो इस तरह से क्या होगा कि नमी सी आ जाएगी वो ऐनक में। और फिर हम इसको साफ़ करेंगे तो बड़ी आसानी से बहुत ही अच्छे से शाइनिंग आने लगेगी आपके इसमें लगे हुए हैं ना जो ऐनक में बीच में, तो वो क्या है कि बहुत ही अच्छे से साइन करने लगेंगे और आपको जो स्क्रेच दिखाई दे रहा है ना वो बिल्कुल भी स्क्रेच नहीं लगेंगे और जो पहनेगा ना उसको बिल्कुल भी इरिटेशन नहीं होने वाली है। तो इस तरह से आपकी इस तरह से प्रॉब्लम आ रही है तो पाँच मिनट के लिए आप इसको फ्रीजर में रख दीजिए और फिर बाद में इस तरह से साफ़ करके और फिर लगाइए, आपको बिल्कुल भी इस तरह की प्रॉब्लम बिल्कुल भी फेस नहीं करनी पड़ेगी आज के बाद में। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये ट्रिक भी ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये मेरी ट्रिक कैसी लगी। अब है नेक्स्ट टिप है वो है हैंड वाश से लेके। जैसे हैंड वाश हमारे सभी यूज लेते हैं, हम सभी घर में यूज लेते हैं, लेकिन हमारे घर में छोटे बच्चे भी होते हैं। छोटे बच्चे हैं जो क्या करते हैं अक्सर कि वो तेज़ी से दबाते हैं, तेज़ी से दबाते हैं तो बहुत सारा निकल के बाहर आ जाता है, क्योंकि छोटे बच्चों की आदत होती है तेज़ी से दबाने की, तो एकदम से इतना सारा निकल के बाहर आ जाता है, तो एकदम में इतना सारा बाहर ना निकले उसके लिए आपको क्या ना क्या करना है, इस तरह से छोटी सी चिटकनी क्लेक्चर लगा देना है और फिर बाद में इसको निकालिएगा, आपका बहुत ही कम निकलेगा, ज़्यादा बिल्कुल भी क्वान्टिटी में नहीं निकलने वाला है। तो इस तरह से आपका हैंड वाश भी बचत होएगी, इतना ज़्यादा वेस्ट नहीं होगा, क्योंकि इस तरह से निकलता है एक सारा में इतना सारा निकाल देंगे तो आपका हैंड वाश है जो बहुत ही जल्दी ख़त्म हो जाएगा। और आप सभी को पता है ख़त्म हो जाएगा तो दोबारा से हमें लाना पड़ेगा और बहुत ही महंगा ये पड़ता है। तो मैंने हैंड वाश बनाने का वीडियो भी आपके साथ शेयर किया, यदि आपने नहीं देखा घर पर ही हैंड वाश किस तरह से बनाए तो वो भी वीडियो जाके देख सकते हो, मैंने वो ही भर रखा है इसमें जो मैंने खुद ने घर पर बनाया था। तो आज के बाद में आप भी वो वीडियो देख लोगे ना तो आज के बाद में आप मार्केट से नहीं लाओगे, घर पे ही वेस्टेज पड़े साबुन के टुकड़ों से ही ये हैंड वाश बना सकते हो और फिर बाद में आप यू ले सकते हो, अपने पैसों की बचत कर सकते हो। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये ट्रिक ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा।
तो उम्मीद करती हूँ आप सभी को मेरा ये टिप्स and tricks वाला वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक किए बगैर मत जाइएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि मैं रोज़ ही डेली शाम के पाँच बजे वीडियो डालती हूँ। तो यदि आप फेसबुक पे देख रहे हो तो फेसबुक पेज को फॉलो कर सकते हो और यूट्यूब पे देख रहे हो तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में टिप्स एंड ट्रिक के साथ। तो बाय एंड टेक केयर।